हेलो फ्रेंड, आज हम आपको Work wale blouse ki cutting करना बताएँगे। तो जैसे कि वर्क वाली साड़ी है तो इसका design blouse में भी दे रखा है। तो ये जो design है आस्तीन में आएगा। तो सबसे पहले blouse काटने के लिए हम पहले देख लेते हैं, ये जो design दे रखा है ये बैक में आएगा और आस्तीन में design दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम अस्तर को ले लेंगे डबल फोल्ड करके। तो जैसे कि बत्तीस साइज़ का blouse बनाएँगे तो हमें एट इंच पे मार्क लगाना है और दो इंच मार्जिन के लिए ले लेंगे, क्योंकि बत्तीस का हमें डिवाइड कर देना है तो एट आ जाएगा। तो लेंथ जैसे कि साढ़े बारह है तो हम इसमें वन, वन इंच प्लस लेंगे तो साढ़े तेरह इंच पर। उसके बाद में हमें शोल्डर में निशान लगाना है फाइव इंच पे और आर्म होल लेना है साढ़े पाँच। फिर फिर उसके बाद में यहाँ से डेढ़ इंच की गहराई दे देंगे। अब यहाँ से हम गले में निशान लगाएँगे जो कि जिसकी विड्थ है दो इंच और जैसे कि गला साढ़े आठ इंच बनाना है तो हम नाइन इंच पे मार्क लगाएँगे। उसके बाद में इसमें जो भी design बनाना है उस हिसाब से हम अपने हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हैं। गला हम बाद में काटेंगे क्योंकि इसमें मैं design बनाऊंगी तो इसको मैं बाद में काटूंगी। तो अभी हमें फ्रंट पार्ट काटना है तो हम पीछे वाले पल्लर को रख लेंगे कपड़े में। नीचे से हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है क्योंकि फ्रंट वाले पार्ट में एक इंच ज़्यादा लेना होता है, क्योंकि जैसे कि हम बेल्ट वाला बनाएंगे तो एक इंच हमें मार्जिन के लिए चाहिए। तो सबसे पहले मैं गले में निशान लगा लेती हूँ, उसके बाद में बेल्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो बेल्ट के लिए हमें सबसे पहले यहाँ से साढ़े तीन इंच लेना है और इधर से ढाई इंच लेना है। उसके बाद में मैं यहाँ पर शेप दे दूँगी। देने के बाद में हमें चार प्लेट्स में निशान लगाना है। यहाँ से हम तीन इंच लेंगे, ये प्लेट्स हमारी दो इंच की होगी और यहाँ से साढ़े तीन इंच, ये दो दो इंच की प्लेट्स रहेंगी। और उसके बाद में यहाँ पर हमें निशान लगाना है। और ये जो मैंने गहराई दी है हाफ इंच, ये फ्रंट वाले पार्ट में हाफ इंच गहराई देना होता है जिससे कि फिटिंग सही आती है।
अब हम यहाँ से बेल्ट को अलग कर लेंगे और बीच से कट करने के बाद में हम अब आस्तीन में निशान लगाएंगे। यहाँ से हमें नाइन इंच का बॉक्स बना लेना है। जैसे कि blouse की लेंथ है तीन इंच, तो हमें चार इंच पे मार्क लगा के एक बॉक्स लगा बना लेना है। उसके बाद में दो इंच की गहराई देंगे। उसके बाद में अपने हिसाब से हमें इसमें गोल शेप दे देना है और हाफ इंच की गहराई देंगे जो कि फ्रंट साइड में हमें रहेगा। और अब मैं blouse के कपड़े में आस्तीन जो भी वर्क था उसके ऊपर रख करके इसको कट कर लेती हूँ। ये जो design है हमारा ये आस्तीन में आएगा। दोनों आस्तीनों में हमें ये design रखना है। तो दोनों आस्तीन मैंने पहले कट कर लिया है। अब हमें बैक वाला पार्ट काटना है। तो इसमें जो ये जो मिडिल वाला फ्लावर था वो मिडिल में ही आना चाहिए। तो पहले मैंने इसको फोल्ड कर लिया है कपड़े में रख करके, फिर मैं अस्तर को रख देती हूँ, फिर कट कटिंग कर लेती हूँ। अभी ये जो बचा हुआ कपड़ा था इसमें फ्रंट पार्ट की कटिंग करना है।